नमस्कार, मैं AKSHITA JAIN IMS TODAY में आप सभी का स्वागत करती हूँ और आज हमारे साथ मौजूद हैं पत्रकारिता जगत की एक जानी मानी शख्सियत Shri Ramkripal Singh जी, जो कि एक बहुत ही वरिष्ठ पत्रकार हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
सर, फेक न्यूज़ और गलत सूचनाओं के इस युग में मीडिया अपनी विश्वसनीयता बनाए रखने के लिए क्या करता है?
देखो, कोई भी मीडिया, चाहे वो रेडियो हो, अखबार हो, टेलीविज़न हो, इंटरनेट हो, कोई भी हो, ये तो सब सारे साधन हैं। अपनी विश्वसनीयता बनाए रखने का संकट आज की तारीख में इसलिए ज़्यादा हो गया है कि टेक्नोलॉजी जो है वो बहुत बहुत तेज़ रफ्तार से चीज़ों को डिसरप्ट कर रही है। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि कोई भी सजग जो वाकई चाहेगा, कोई भी संस्थान, चाहे वो अखबार हो, मीडिया हो, वो रेडियो, टेलीविज़न, तो अभी भी बहुत सारी चीज़ें हैं। चेक एंड बैलेंसेस के लिए समय होता है। और मेरा ऐसा मानना है कि स्पीड से ज़्यादा ज़रूरी है एक्यूरेसी और उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है क्रेडिबिलिटी। तो कभी भी सबसे पहले के चक्कर में आप ध्यान रखें कि कहीं कोई गलत चीज़ तो नहीं जा रही है। अगर ये मीडिया एक चीज़ को मान ले कि at any cost we will not compromise the credibility, integrity, भले हम देर में पहुँचें, क्योंकि देखिए कोई भी समूह जब तक विश्वसनीयता नहीं जीत सकता, और मुझे लगता है कि स्पीड से थोड़ा बहुत लोग रोमांचित ज़रूर होते हैं कि सबसे पहले आ गया, लेकिन ख़तरा यह होता है कि अगर कहीं कुछ गलत रहा तो लंबे समय तक विश्वसनीयता ही किसी भी संस्थान को, किसी भी को ले जाती है। तो इसके बहुतेरे साधन हैं। एक ही बात कहूँगा कि ये लालच छोड़ दीजिए कि सबसे तेज़ और सबसे पहले पहुँचे। और अगर आप अपनी विश्वसनीयता की शर्तों को बनाए रख के सबसे जल्दी पहुँचते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन विश्वसनीयता किसी भी भरोसा जिसको बोलते हैं, चाहे राजनीति हो, चाहे वो पत्रकारिता हो, चाहे दुनिया के कोई भी फ़ील्ड हो, एक भरोसा जीतना ही सबसे प्राइमरी लक्ष्य होता है और वही आगे चल करके आपको जो भी देना होता है रिटर्न उसी से मिलता है।
सर, जैसा कि अभी आपने कहा टेक्नोलॉजी की बात की, तो उसी पे मेरा अगला सवाल रहेगा कि सोशल मीडिया के आने से डिजिटल मीडिया और टेलीविज़न मीडिया पे क्या प्रभाव पड़ा है?
देखिए, मैं फिर उसी बात पर आऊँगा। सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ देखिए, बल्कि उससे पहले मैं एक बात कह दूँ, मनुष्य जब पैदा होता है, जब वो होश संभालता है, तो उसकी एक सबसे प्रबल भूख होती है, पेट की भूख तो होती ही है, दिमाग की भूख होती है, लेकिन जानने, सबसे पहले कुछ जानने और कुछ अपना बताने, ये भूख ऐसी भूख होती है कि जो रहती ही है। तो इसमें सोशल मीडिया ने एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिया, जैसे पहले क्या था कि आप अपने को एक्सप्रेस करना चाहते हैं, पाठक है तो संपादक के नाम पत्र लिखता था, या रेडियो पर गाना सुनने के लिए, आप लोग तो नए हैं, हमारे ज़माने में तो विविध भारती और उसके लिए वो चिट्ठियाँ लिखी जाती थी, पोस्टकार्ड लिखे जाते थे और लोग नाम सुनने के लिए बेताबी रहते थे, झुमरी तलैया से फलाना ढिकाना। तो एक, एक जो ये होता है कि ये था। अब क्या हुआ, सोशल मीडिया ने, सोशल मीडिया में कोई स्पेस की बंदिश नहीं है। जैसे उसमें अखबार में है, जगह कम है, तो किसी ने एक हज़ार चिट्ठियाँ आई, उसमें से दो चिट्ठी छपी। ऐसे ही सौ लोगों ने गाने की फरमाइश की, उसमें से चार का नाम अनाउंस किया। तो सोशल मीडिया ने ये स्पेस का बंधन ख़त्म कर दिया। स्पेस का बंधन ख़त्म करने का सदुपयोग भी हो रहा है, दुरुपयोग भी हो रहा है। बात वही होती है, डिमांड समाज में जिस चीज़ की है तो लगता है कि ज़्यादा डिमांड है तो अच्छी चीज़ें भी परोसी जाती हैं, डुप्लीकेट भी उसमें चली जाती हैं। डिमांड एंड सप्लाई पे डिपेंड करता है। तो एक चीज़ की बात, कुछ क-, कुछ जानने और कुछ अपना बताने, ये जो भूख है ये सबकी होती है। इसलिए सोशल मीडिया पर ये चीज़ें आ रही हैं। लेकिन मेरा ये कहना है कि सोशल मीडिया कोई किसी न किसी का तो वो उसकी जिम्मेदारी होगी ना। जैसे कोई चैनल है, कोई प्लेटफॉर्म है, उस प्लेटफॉर्म का कोई मालिक होगा, उस प्लेटफॉर्म की जवाबदेही होती है। लोग अगर अपनी जवाबदेही ईमानदारी से निभाएं, चाहे वो Twitter हो, फेसबुक हो, सारी चीज़ें हों, चेक एंड बैलेंसेस हों, तो मुझे लगता है कि इसको कम किया जा सकता है। देखिए, कोई भी, जैसे मैं कहता हूँ कि अपराध जब तक इंसान है अपराध भी रहेंगे, लेकिन हम अपराध ख़त्म करने की बात तो नहीं कर सकते, लेकिन अपराध कम कर सकते हैं। ऐसे ही दुरुपयोग को अंकुश लगाया जा सकता है। अब वो अंकुश अपने अपने तरीके से हो सकते हैं। मैं फिर वही कहा कि अंकुश आप तभी लगा सकते हैं जब आप इस लालच से बचिए कि सबसे पहले ये जो होड़ होती है ना कि कोई बात आई तो सबसे पहले मैं बता दूं, उस पहले में ये जोखिम रहता है क्योंकि आपको जांचने परखने का मौका नहीं मिलता। और अगर इस पर डिटेल में जाओगे तो मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ। अखबार जो है वो एक फिल्म की तरह है कि आप 24 घंटे में एक छपता है, संपादक के पास टाइम है, पूरी टीम है कि आप उसको 10 बार चेक करो। जैसे फिल्म क्या होती है कि फिल्म बनती है, फिल्म जो है वो डायरेक्टर का मीडियम है, यानी डायरेक्टर जैसा चाहेगा वैसे ही हीरो का एक्टिंग करनी है, वैसे ही शब्द बोलने हैं, वो चाहे 10 रीटेक कर ले, चाहे जो करे। तो अखबार में तो तब भी पॉसिबिलिटी है कि आप सुख करें, लेकिन ये जो मीडियम है, टेलीविज़न कहते हैं या वो, ये थिएटर की तरह है। जैसे थिएटर में आप खूब रिहर्सल कर लीजिए, लेकिन एक बार अगर एक्टर वहाँ गया और कुछ भी बोल गया तो डायरेक्टर कुछ नहीं कर सकता। तो इसलिए कहा जाता है कि थिएटर जो है वो एक्टर का मीडियम है और अखबार जो है वो डायरेक्टर का मीडियम है। यानी फिल्म डायरेक्टर का मीडियम है और थिएटर एक्टर का मीडियम है। सब कुछ उसके हाथ में, जो चाहे बोल दे, लेकिन फिल्म में आप वही दिखाएंगे जो जो डायरेक्टर चाहेगा, क्योंकि वहाँ पे चेक का है। अब अगर मान लीजिए मैंने किसी को एक्टिंग करने के लिए किसी को बोला कि आप राम जाके बोलिएगा और रावण बोल गया तो आप क्या कर लोगे, तो हो गया। ऐसे ही टेलीविज़न जो भी है, तो ये जो चेक एंड बैलेंसेस हैं ये डिपेंड करेगा कि आपको कुछ मोह छोड़ना पड़ेगा।
सर, पत्रकारिता में आने वाली चुनौतियों के लिए नवयुवा अपने आप को कैसे तैयार कर सकता है?
देखो, हर चुनौती के लिए अपनी तैयारी करना ये उस पर डिपेंड करता है जो है। बट मैं एक बात कहूँगा कि चुनौतियाँ जितनी पहले थीं उतनी आज भी हैं, और जैसे जैसे इसका दायरा बढ़ता है, टेक्नोलॉजिकल डिसरप्शन होते हैं, चुनौतियाँ थोड़ी बढ़ती हैं। लेकिन मैं एक शुभ बात कहूँगा कि जैसे जैसे प्लेटफॉर्म, जैसे पहले अखबार प्लेटफॉर्म था, अब उसमें अगर कोई ज़्यादा जगह बढ़ानी है तो और अखबार लाइए, तो सबकी एक सीमाएँ होती थी। मैगजीनों की सीमा होती थी कि इससे ज़्यादा पेज नहीं है, नहीं छप सकता। लेकिन टेक्नोलॉजी ने असीमित कर दिया है, जगह ही जगह है। तो मैं एक बात कह रहा हूँ कि चैलेंजेस भी हैं उनको मैनेज करने का, लेकिन संभावनाएँ अनंत हैं जो हम लोगों के दौर में नहीं थी। आप लोगों के दौर में इतनी संभावनाएँ हैं क्योंकि कंटेंट के लिए इतनी गुंजाइश है, जैसे सोशल मीडिया पर। आज की तारीख में कोई भी अपना YouTube चैनल क्रिएट करके कुछ भी कर सकता, अगर उसमें दम है। तो ये जो मेरा कहना यह है कि चैलेंजेस बढ़े हैं, अपॉर्चुनिटीज़ उससे कई गुना बढ़ी हैं। तो मुझे तो भविष्य बहुत सकारात्मक दिखता है।
धन्यवाद सर, आपके कीमती समय के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इसी के साथ मैं AKSHITA JAIN, कैमरामैन विपुल के साथ IMS TODAY से।